Birbhum में हिंसा पर राजनीतिक लड़ाई शुरू हो गई है। बीजेपी ने ममता सरकार के खिलाफ मोर्चा खोल दिया है। बीजेपी का एक प्रतिनिधिमंडल आज बीरभूम जा रहा है। दोपहर ढाई बजे कलकत्ता हाईकोर्ट में सुनवाई होनी है। राज्यपाल जगदीप धनखड़ और ममता सरकार एक दूसरे को खत लिखकर सवाल उठा रहे हैं, लेकिन इस बीच मुख्यमंत्री ममता बनर्जी खुद सामने आ गई हैं। उन्होंने कहा कि वो खुद कल बीरभूम जाएंगी। उन्होंने कहा कि जिन्हें बीरभूम जाना है जाएं, किसी को रोका नहीं जाएगा क्योंकि ये बंगाल है, यूपी नहीं है। हम हाथरस जाना चाहते थे, हमें रोका गया। बंगाल में किसी को छींक भी आ जाए तो बीजेपी कोर्ट चली जाती है।
আজকে যদি কিছু মায়ের মুখে হাসি ফোটে, কিছু বোনের মুখে, আমি জানি হয়তো ছোট্টবেলায় বিয়ে হয়েছে, সবকিছু হারিয়ে গেছে, আজকে তার দুমুঠো একটু শাক কিনতে গেলেও হাতে একটা পয়সা পায় না। অন্তত সে আজকে তার হাতে একটা ছোট্ট পয়সাও পাচ্ছে। এটা তার নিজস্ব বাঁচার অধিকার, তার স্বাধিকার, তার অধিকার, তার গর্ব, এটা তার নিজস্ব সম্পদ। এটা তার, সে কারো কাছে ভিক্ষা করছে না, কাউকে কেউ দয়া করছে না, এটা সে পাচ্ছে। লক্ষ্মীর ভান্ডার দিয়েছিলাম কেন জানেন তো? নোটবন্দি করে সবারটা কেড়ে নিয়েছিল, তাই লক্ষ্মীর ভান্ডার করেছিলাম।
तो बीरभूम में आठ लोगों की जान चली गई, जिसे लेकर ममता बनर्जी ने कहा कि जिसे बीरभूम जाना है वो जा सकता है। आठ लोगों का प्रतिनिधिमंडल आज पहुंच रहा है बीरभूम। इसके साथ ही बीजेपी की आठ लोगों की टीम वहां पर ढाई बजे पहुंचेगी। अब तक पूरे मामले में बाईस की गिरफ्तारी हुई है, हाईकोर्ट तक पहुंच चुका है ये मामला। दो खास मेहमान हमारे साथ जुड़ गए हैं। बंगाल बीजेपी से हमारे साथ सौरभ सिकदर जुड़ गए हैं, वहीं टीएमसी समर्थक मनोजीत मंडल हमारे साथ जुड़ गए हैं। सबसे पहले मनोजीत जी, आपका मैं रुख करना चाहूंगी क्योंकि सूर्याग्नि हमारे सूर्याग्नि रॉय हमारे संवाददाता और अनुपम मिश्र हमारे संवाददाता इस वक्त तमाम जानकारी के साथ जुड़ गए हैं। सूर्याग्नि, जिस तरीके से पूरा मामला अब तूल पकड़ता जा रहा है, ममता बनर्जी ने टीम बना दी, उन्होंने कहा कि जिसको जाना है जाए, जैसे हाथरस जाने से रोका गया था वैसे नहीं हम रोकेंगे किसी को। आज जो प्रतिनिधिमंडल पहुंचेगा, किस तरीके के वहां हालात हैं?
देखिए नेहा, अगर हम आपको हालात या फिर ग्राउंड जीरो की स्थिति दिखाएं तो ये जो घर हमारे सामने है ये उन घरों में से एक है जो जल चुका था। यहाँ पे कोई है नहीं, यहाँ के बाशिंदे सब चले गए हैं। मैं आ, मैं रिक्वेस्ट करूंगा कैमरा पर्सन को दिखाने के लिए कि स्थिति क्या है। ये आ, सोमवार रात की घटना है और ये एक घर है, अगर हम दिखा सके, क्योंकि कॉर्डन ऑफ है तो हम सामने ज्यादा जा, जा नहीं पाएंगे। जब हम सुबह आए थे तब यहाँ पे कॉर्डन ऑफ था नहीं। ये कांच कांचे कांचे गिरे गिरे हुए हैं। यहाँ पे आप देखें बच्चों के चप्पल तक यहाँ पे है। तो ये यहाँ पे लोग रहते थे, इस वक्त यहाँ से लोग चले गए हैं। इन इसी घर में आग आप देख सकते हैं, दीवार अगर आप दिखाएं, एक बार मैं रिक्वेस्ट करूंगा मेरे कैमरा पर्सन को दिखाने के लिए, आप देख सकते हैं दीवार की कंडीशन, दीवार की कंडीशन खुद बताती है कि इस घर पे भी आग लगी थी। दूसरे विषय पे आएंगे, ममता बनर्जी कल आएंगी यहाँ पर, इस पूरे इलाके का मुआयना करेंगी वो। लेफ्ट के एक प्रतिनिधिमंडल यहाँ पे सुबह आए थे, बीजेपी शुभेंदु अधिकारी लीड करके उनको ला रहे हैं कोलकाता से। जैसा आपने कहा कि किसी को रोका नहीं जाएगा, ममता बनर्जी ने खुद कहा है और सभी को यहाँ पे आने दिया जाएगा। ये यहाँ पे जो घटना घटी ये सोमवार रात की घटना है, जहां जो हमें अभी तक पता चला है कि बादू शेख, जिनका घर इस घर के ठीक पीछे है, जो घर मैं आपको दिखा रहा हूं, और वहीं के बाशिंदे थे बादू शेख, वो उप प्रधान थे। रामपुर हाट के आसपास उन पे बम मार के उनकी मौत हो गई और उसी के बाद इसी घर के ठीक ऑपोजिट जो घर आप देख सकते हैं जो थोड़ा जला हुआ है, वो आ, ये सोनू शेख का घर है, जहां पर अभी तक नहीं पता कि वहां पे क्या लोग आकर उस घर को उन्होंने जला दिया था। स्थानीयों से बात की हम लोगों ने, उन्होंने कहा है कि आ, आ, आग जल रही थी, लोगों की चीख पुकार सुन, सुनने में आया था, पुलिस तभी तक पहुंची थी नहीं। रात को, सोमवार रात की घटना ये लोग कह रहे हैं।
ठीक है,
फायर ब्रिगेड भी आया था, ये आई विटनेसेस का कहना है जो एकदम इमीडिएट
सोमवार रात की घटना है और इस बीच सूर्याग्नि ने उस पूरी जगह का जायजा लिया है जहां पर यह घटना हुई। आपको दिखा देते हैं उनकी ये रिपोर्ट।
रामपुरहाट के उस गांव में है, Birbhum में, जहां पर घरों में आग लगी थी, सात और एक आठ लोगों की जान गई। कैसे इस पे अभी भी एक पॉलिटिकल वॉरफेयर चल रहा है और इन्वेस्टिगेशन जारी है कि उस रात यानी कि सोमवार रात को क्या हुआ था। लेकिन अगर हम एक घर की आपकी आपको स्थिति दिखाएं, ये घर आप देखिए, ये अंदर से जला हुआ है, बाहर से तो जला हुआ है ही, अंदर भी जला हुआ है। और कांच आप देखें, कांच कंप्लीटली टूट चुके हैं, चप्पलें हैं, बच्चों के चप्पल हैं। ये किसी इंसान का घर हुआ होगा, यहाँ पे लोग रहते होंगे, लेकिन फिलहाल इसकी स्थिति आप आपके सामने देख पा रहे हैं। यहाँ पर क्या है, यहाँ पे पुलिस इस पूरे एरिया को कॉर्डन ऑफ कर रही है क्योंकि यहाँ पे एसआईटी की टीम आने वाली है और इन्वेस्टिगेट करेगी। इस पूरे कांड में अभी तक 20 से ज्यादा लोगों को अरेस्ट कर लिया गया है और टोटल आठ लोगों की जान गई है इस पूरे कांड में। कैमरा पर्सन किरणजीत के साथ सूर्याग्नि रॉय, आज तक, Birbhum.